हेलो एवरीवन, यार आज तुम्हें पता चलेगा कि Gandhiji कितने सही आदमी थे। आज़ादी तो दिलाई उन्होंने, पर मुझे लगता है दस से बीस परसेंट UPSC का सिलेबस भी कवर करके चले गए। तो अगर हम Gandhiji के बारे में अच्छे से पढ़ लेते हैं ना, उनके सारे प्रिंसिपल्स जो आइडियाज़ उन्होंने प्रोपोगेट किए थे, तो बहुत हद तक हम UPSC के बहुत सारे टॉपिक्स के इंट्रोडक्शन, कंक्लूजन या फिर रिकमेंडेशंस कवर कर सकते हैं। और ये सारे रिकमेंडेशन और ये सारे रिकमेंडेशन ऐसा नहीं है कि हम एक ही पेपर में लिखेंगे, पर G S one two three ethics में भी लिखेंगे, फिर उसके बाद हम एसेज में भी लिखेंगे। तो ऐसा बहुत कम कंटेंट होता है जो कि हम सारे पेपर में यूज़ कर सकते हैं। वरना क्या है ना, एक क्वेश्चन पढ़ो वो एक ही क्वेश्चन में आएगा और वो सारा वो सेम सवाल UPSC में पूछा जाएगा या नहीं ये भी कोई कंफर्म नहीं। पर ये ऐसा यूनिवर्सल कंटेंट है जो तुम पेपर आज चारों पाँचों पेपर में कहीं भी यूज़ कर सकते हो। और इसका कॉस्ट बेनिफिट रेशियो भी अच्छा है, मतलब बहुत ही अच्छा है यार, ऐसे कंटेंट मिलता ही बहुत कम है, तो यहाँ तो यूज़ कर सकते हो। तो इसलिए बहुत अच्छा कंसेप्ट है यार, इसलिए तो Gandhiji पे प्यार आ रहा है मुझे थोड़ा सा यार, इतना सही कंटेंट देके कैसे चले गए। ठीक है, तो यहाँ पे देखते हैं अभी। पहले तो Gandhiji के साथ प्रिंसिपल्स थे, ठीक है, माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रुथ, ये उनकी किताब जो थी उन्होंने भी इसमें लिखे थे Gandhiji के सेवन सिंस जो है बेसिकली। तो ये सेवन सिंस ना बहुत सारे क्वेश्चन में आ सकते हैं, सोशल डेवलपमेंट, पॉवर्टी, फिर उसके बाद कोई अगर ग्रीड कर रहा है, एथिक्स में तो बहुत आसानी से आ जाते हैं। तो ऐसा नहीं सिर्फ कि जी एस फोर में आएंगे, ये G S one two three में भी यूज़ कर सकते हैं। पहला वेल्थ विदाउट वर्क, यहाँ पे मैंने छोटा सा एक्रोनिम भी बनाया हुआ है Gandhiji के सेवन सिंस याद करने के लिए। तो we are working in P N B since repo, ठीक है, कुछ मतलब नहीं बनता है पर फिर भी अगर याद कर लो तो अच्छा है। तो जहाँ भी क्वेश्चन में कुछ नेगेटिव कॉनोटेशन आ रहा है ना, तो ये बता देना कि यहाँ पे Gandhiji का जो सेवन सेंस है उसके हिसाब से भी ये नेगेटिव है बहुत ज़्यादा। अगर कोई सी एस आर में घपला कर रहा है और वो बोल करप्शन वगैरह कर रहा है, तो वहाँ लिख देना वेल्थ विदाउट वर्क, तो ये एक टाइप का Gandhiji ने बताया कि सेंस है, ठीक है। फिर उसके बाद अगर किसी ने कहा कि यार एनवायरनमेंट को खतरा है या फिर एनवायरनमेंट हम डिग्रेड कर रहे हैं, तो क्या है, तो इसमें भी आ सकता है वेल्थ विदाउट वर्क, क्योंकि लोग एनवायरनमेंट को काट के वेल्थ एक्यूमुलेट कर रहे हैं, ज़्यादा कुछ काम नहीं कर रहे। और दूसरा मेनली आ सकता है प्लेजर विदाउट कंसाइंस, ठीक है, हम प्लेजर ले रहे हैं पर मतलब एनवायरनमेंट को काट के या फिर नए घर बना के हमें प्लेजर तो मिल रहा है, पर हम कंसाइंस मतलब हम देख नहीं रहे कि एनवायरनमेंट को इस वजह से क्या नुकसान हो रहा है, तो एनवायरनमेंट में कभी भी ले सकते हैं। कोई मतलब अपनी पावर्स का मिसयूज़ कर रहा है, ठीक है, कहीं भी आ सकता है, जी एस थ्री में भी आ सकता है ये, या फिर कोई पॉलिटिशियन अपने ढंग से काम नहीं कर रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर नॉलेज विदाउट कैरेक्टर, ठीक है, तुम्हारे पास कैरेक्टर नहीं है, तुम्हारे पास नॉलेज वगैरह तो तुम बन गए, वो जो भी बनना है, आई ए एस बनना है, पॉलिटिशियन बनना है, पर तुम्हारे पास कैरेक्टर नहीं है। बिजनेस विदाउट एथिक्स, कोई सी एस आर रिस्पॉन्सिबिलिटीज अपनी फॉलो नहीं कर रहा है, तो बिजनेस विदाउट एथिक्स आ जाएगा वहाँ पे, ठीक है। Science without humanity, religion without sacrifice, politics without principle, politics without principle भी आ सकता है अगर कोई वहाँ पे पॉलिटिशियन अपना काम ढंग से नहीं कर रहा है, या फिर एम पी लैड्स वगैरह कोई स्कीम थी उसको प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन नहीं हो रहा है, किसी क्वेश्चन में आ गया तो ठीक है लिख देना यहाँ पे पॉलिटिक्स विदाउट प्रिंसिपल है। यहाँ पे Gandhiji का एक सिन, सिन भी आ जा रहा है यहाँ पे, जो कि हम कंक्लूजन में भी लिख सकते हैं या फिर किसी पॉइंट्स के बीच में भी डाल सकते हैं। तो ये बहुत सारे प्लेसेस पे यूज़ हो जाएगा, ठीक है। बस सिलेबस देखना है और बस फिट करते जाना है कहाँ कहाँ यूज़ हो रहा है। तो ये दो पेज जो मैं बताऊँगा ना, ये ऑलमोस्ट पेपर वन टू थ्री फोर में कहीं ना कहीं तो तुम्हें आ ही जाएगा, और ये तीन से चार क्वेश्चन में हर पेपर में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। जहाँ भी नेगेटिव है ना वहाँ पे डाल देना। तो यहाँ एक्रोनिम था we are working in P N B since repo. We मतलब wealth without work, P N B मतलब पी मतलब प्लेजर विदाउट कंसाइंस, ठीक है, प्लेजर ले रहे हो तुम बगैर किसी का सोचे। एन मतलब नॉलेज, नॉलेज कैसे आता है पर एन से नॉलेज, नॉलेज विदाउट कैरेक्टर। बी से बिजनेस विदाउट एथिक्स, ठीक है, बगैर एथिक्स के तुम बिजनेस कर रहे हो, बिजनेस डूबेगा Gandhiji के हिसाब से। सिंस से मतलब साइंस विदाउट ह्यूमैनिटी, रेपो मतलब religion without sacrifice, politics without principle. तो ये Gandhiji की सेंस है, बहुत जगह काम आएगी। अब एजुकेशन, एजुकेशन एक टॉपिक है बहुत important. Education G S two three कहीं भी आ जाता है, जी एस थ्री में भी आ जाता है, जी एस फोर में भी आ जाता है। तो एजुकेशन में नई तालीम का कंसेप्ट दिया था Gandhiji ने। अब नई तालीम क्या होती है ना, तो Gandhiji ने बोला था यार एजुकेशन तो ठीक है, पहली बात तो यूनिवर्सल एजुकेशन, सबको एजुकेशन दो तुम, कम से कम छोटे बच्चे छः से चौदह साल के बच्चों को तो दो ही दो, फिर भी यूनिवर्सल एजुकेशन होना चाहिए। अब यूनिवर्सल मिल गया तो ऐसा नहीं कि यार तुम सिर्फ काम करा दो, काम ऐसा होना चाहिए जैसे जॉब वॉब मिले, ठीक है। स्किल और उसके बाद एजुकेशन दोनों कंबाइन करने की बात कर रहे थे Gandhiji. वोकेशनल एजुकेशन दो, ट्रेनिंग दो, जिससे भाई लोग, लोगों को काम भी मिले। तो ये जब भी हमें स्किल डेवलपमेंट की बात आती है तब भी लिख सकते हैं हम यहाँ पे, एजुकेशन की बात आती है तब भी लिख सकते हैं, इंडिया ग्रोथ की बात आती है, ह्यूमन कैपिटल डेवलपमेंट की बात आती है तब भी हम लिख सकते हैं Gandhiji का कंसेप्ट ऑफ नई तालीम हमें अडॉप्ट करना चाहिए, ठीक है। नई तालीम में ऐसा भी है कि एथिक्स भी आना चाहिए एजुकेशन में, जो हमारा अभी अभी UPSC में आया, पर एथिक्स होना चाहिए एजुकेशन में। तो ये एजुकेशन की बात। जब भी इकोनॉमिक्स पे क्वेश्चन आया तो ट्रस्टीशिप प्रिंसिपल। अब ट्रस्टीशिप प्रिंसिपल क्या होता है ना, Gandhiji कहते हैं यार जितना भी पैसा है ना अमीर लोगों के पास, वो अमीर लोग ऐसा सोचे कि वो पैसा है ना गरीबों का पैसा है और वो अमीर लोग सिर्फ उसके ट्रस्टी है, उन्होंने उसको होल्ड करके रखा है पैसा, वो उनका पैसा है नहीं एक्चुअली। उन्हें क्या करना है ना, ये पैसा लेना है और कुछ टाइम बाद गरीबों में बांट देना है। जैसे C S R corporate social responsibility activities होती है, जहाँ पे लोग पैसा लेके गरीबों में बांट देते, गरीबों में बांट देते मेनली लोगों के वेलफेयर के लिए लगा देते उसको। तो ऐसा होना चाहिए। तो वो अमीरों को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि यार तुम ट्रस्टीशिप प्रिंसिपल फॉलो करो, ठीक है। तो जहाँ भी इकोनॉमिक्स का कंसेप्ट आया, पैसे का कंसेप्ट आया, इनइक्वालिटी का कंसेप्ट आया, तो यहाँ पे लिख देना कि यार इनइक्वालिटी में बहुत क्वेश्चन आता है कि ऑक्सफैम ने बोला है कि भाई ट्वेंटी परसेंट लोग जो एटी परसेंट इनकम लेके बैठे हैं, तो वहाँ पे कंक्लूजन में या फिर रिकमेंडेशन में लिख सकते हैं कि Gandhiji का ट्रस्टीशिप प्रिंसिपल फॉलो करना चाहिए, जहाँ पे सेल्फ सफिशिएंसी, सिंपल लिविंग और इम्पोर्ट सब्सटीट्यूशन। सेल्फ सफिशिएंसी मतलब जितना तुमको लगता है यार उतना लो, बाकी दे दो लोगों को। सिंपलिस्टिक कर रहो। इम्पोर्ट सब्सटीट्यूशन मतलब इम्पोर्ट मत करो ज़्यादा, स्वदेशी वगैरह पे डिपेंड करो, तो ऐसा ही कुछ प्रिंसिपल है, ठीक है। रूरल में क्या है, ग्राम राज्य, राम राज्य। तो Gandhiji पता है ग्राम राज्य को बहुत ज़्यादा एडोर करते थे यार, गाँव में गाँव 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 बहुत करते रहते थे। डेवलपमेंट करना है बोले गाँव के लेवल पे करो, ठीक है। इंडस्ट्रीज़ बनानी है, मतलब जो भी छोटे मोटे इंडस्ट्रीज़ लगानी है, कॉटेज इंडस्ट्रीज़ लगानी है, वो गाँव के लेवल पे करो, डिसेंट्रलाइजेशन करो, लोगों को पावर्स दो गाँव के। तो ये सारे चीज़ें हम ग्राम राज्य में लिख सकते हैं। जब भी रूरल की बात आई ना, पंचायती राज की बात आ गई, रूरल डेवलपमेंट की बात आ गई, सेल्फ हेल्प ग्रुप की बात आ गई, तो मेनली वो भी गाँव में ही होते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर भी इनको डेवलप करो। डिसेंट्रलाइजेशन की बात आ गई, तो इन सब चीज़ों में हम ग्राम राज्य का कंसेप्ट यूज़ कर सकते हैं। फिर उसके बाद डेवलपमेंट की बात आई, तो Gandhiji तालिस्मान और सर्वोदय। तालिस्मान क्या होता है ना, तो Gandhiji ने कहा था कि यार अगर तुम कभी भी डायलमा में हो कि जो भी तुम काम कर रहे हो वो सही है या फिर गलत, ठीक है, तो मैं तुम्हें एक तालिस्मान देता हूँ। तालिस्मान मतलब एक Gandhiji का एक रूल छोटा सा उन्होंने ऐसा कुछ दिया था कि यार जब भी तुम्हें लगे तुम काम कर रहे हो उसका रिजल्ट सही है या नहीं, तो तुम्हें इसे चेक कर लेना डाल के इसमें, ठीक है। तो उसने उन्होंने ऐसा कहा था कि जो भी तुम्हारा काम है वो सबसे लोअर लेवल पे सबसे गरीब आदमी को कैसे इम्पैक्ट कर रहा है, अगर वो पॉजिटिवली इम्पैक्ट कर रहा है तो तुम वो काम सही है वो करो, अगर तुम्हें लग रहा है कि वो नेगेटिवली इम्पैक्ट कर रहा है तो मत करो। जैसे अगर किसी करप्शन वगैरह का केस है, अगर किसी ने बोल दिया कि यार करप्शन कर दो थोड़ा पैसा तुझे मिल जाएगा, पर उससे जो गरीब आदमी है उसको कितना नुकसान हो जाएगा, यहाँ पे पेड़ काट दो, एनवायरनमेंट हटा दो, तुम्हें तो फ़ायदा हो जाएगा, पर जो वहाँ पे आदिवासी रहती है, लोग रहते हैं, उनको तुम रिहेबिलिटेट कर रहे हो, ढंग से नहीं कर रहे हो, तो उसका कितना नुकसान हो जाएगा। तो ये Gandhiji का तालिस्मान था। सर्वोदय तो हमने देख लिया है, सर्वोदय का नहीं, सर्वोदय नहीं देखा है। सर्वोदय का कंसेप्ट क्या आता है, जो भी डेवलपमेंट तुम कर रहे हो ऐसा करो, या फिर जो भी तुम स्टेप्स ले रहे हो ऐसे लो कि उससे सबसे मैक्सिमम लोगों को फ़ायदा हो, ठीक है, सर्वोदय। तो यहाँ पे तालिस्मान और सर्वोदय का कंसेप्ट तो बहुत ज़्यादा यूज़ हो सकता है, एथिक्स में तो बहुत जगह यूज़ होगा। करप्शन करना है नहीं करना है तो लिख देना Gandhiji का तालिस्मान, एक में लिख देना Gandhiji का सर्वोदय, तो अच्छा भी दिखता है इससे, जीएस में भी यूज़ हो सकता है। रिलीजन के बारे में बात करें तो रिलीजन, Gandhiji रिलीजन मतलब यहाँ पे सेक्युलरिज्म को कंसेप्ट, कंसेप्ट होता है ना, तो उसमें Gandhiji का नाम डालते हैं, मतलब ट्रू सेक्युलर थे Gandhiji. Gandhiji दो हिंदुज़म में बहुत ज़्यादा बिलीव करते थे कि भाई वेदास वगैरह अच्छे हैं अपने, पर फिर भी वो बाकी रिलीजन कल्चर को भी बहुत रिस्पेक्ट करते थे। और वो कहते थे कि यार हिंदुज़म भी की, की कोई भी प्रैक्टिसेस हो ना, अगर वो भी डेरोगेटरी हो किसी के लिए तो उसको भी हटा देना चाहिए, तो ये ऐसा बोलते थे Gandhiji, ठीक है। तो ये भी अच्छी चीज़ है। जब भी रिलीजन का कंसेप्ट आया उसमें भी कंक्लूजन में Gandhiji डाल सकते हैं, रिकमेंडेशन में Gandhiji डाल सकते हैं, ठीक है। तो एक वहाँ पे स्टेटमेंट है, when he was asked whether he was a Hindu, तो उन्होंने कहा था yes I am, yes I am, I am also Christian, a Muslim, a Buddha and Jew, ठीक है। तो ये रिलीजन के बारे में उन्होंने कहा था।
फिर सर्वोदय कंसेप्ट, सर्वोदय मतलब क्या था, यूनिवर्सल अपलिफ्टमेंट। जो भी तुम काम कर रहे हो यूनिवर्सल अपलिफ्टमेंट होना चाहिए, ठीक है। गवर्नमेंट स्कीम्स में डाल सकते हो। फिर उसके बाद जो भी गवर्नमेंट स्टेप्स ले रही है ऐसा कुछ लो यार कि सबका बेनिफिट हो, सबका डेवलपमेंट हो। अब मीन्स और एंड से रिलेटेड क्या कहा था, जैसे आज़ादी की बात है ना, तो Gandhiji का ऐसा मानना था यार आज़ादी हमको हो सकता है कि वॉयलेंस के मेथड से मिल जाता, ठीक है, पर वो जो आज़ादी मिलती है ना वो सस्टेनेबल नहीं होता। फिर हो सकता है हमारे इंडिया में कम्युनिस्ट पार्टी बहुत ज़्यादा होती थी, जगह जगह वॉयलेंस होते रहते थे, जैसे रशिया में हुआ, ठीक है, वहाँ फिर देश टूट गया, अलग अलग जगह अलग अलग लोगों ने अपने एरिया लेके निकल लिए, तो वो भी हो सकता था। इसलिए Gandhiji ने कहा कि यार हमेशा मीन्स पे फॉलो, मीन्स फॉलो करना चाहिए। तो ये मीन्स वर्सेस एंड। स्वराज का कंसेप्ट बहुत अच्छा है Gandhiji का। स्वराज का कंसेप्ट ऐसा नहीं है उन्होंने कहा कि यार सिर्फ मतलब ये एक इंडिया लेवल पे होगा कि यार हमारा ही कंट्री और हम रूल करेंगे। स्वराज उनका बेसिकली मतलब था यार कि सेल्फ रूल, सेल्फ रूल मतलब इंडिविजुअल पे खुद का रूल। ये एक वर्ल्ड लेवल पे नहीं है, ये एक इंडिविजुअल लेवल पे है। उन्होंने कहा था यार एक इंडिपेंडेंट आदमी जो है ना वो खुद से इंडिपेंडेंट होना चाहिए, सेल्फ सफिशिएंट होना चाहिए, वो किसी पे डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये उनका स्वराज का कंसेप्ट था। आ, तो ईच इंडिविजुअल को स्टेप्स ऐसे लेने चाहिए, सोसाइटी को भी स्टेप्स ऐसे लेने चाहिए जिससे वो इंडिविजुअल ग्रो हो, तो किसी पर डिपेंडेंट ना हो, सेल्फ सफिशिएंट इंडिपेंडेंट इंडिविजुअल बने वो। तो ये Gandhiji का स्वराज का कंसेप्ट था वहाँ पे, ठीक है। तो ये भी लिख सकते हैं स्किल डेवलपमेंट जब भी बात आई या फिर पीपल्स का अपलिफ्टमेंट की बारी आई, तब वहाँ Gandhiji का स्वराज का कंसेप्ट डाल देते कि Gandhiji ने कहा था स्वराज में ना इंडिविजुअल अपलिफ्टमेंट की बात की थी उन्होंने। ऐसा नहीं कि तुम देश बढ़ाओ, बस इंडिविजुअल को भी अपलिफ्ट करो, इंडिविजुअल अपलिफ्ट होगा तो अपने आप पूरा कंट्री अपलिफ्ट हो जाएगा। टेररिज्म की बात आई तो ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस, ठीक है, ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस का कंसेप्ट तो उनका सत्य और अहिंसा, तो ये भी लिख सकते हैं कंक्लूजन में या फिर आ, वे में। Eye for an eye, eye for an eye will make the whole world blind, तो इनका कंसेप्ट था, ठीक है। एनवायरनमेंट से रिलेटेड क्या लिखा था इन्होंने, नीड एंड ग्रीड का कंसेप्ट दिया था, ठीक है। There is enough for everyone's need but not for anyone's greed, ठीक है। तो यहाँ कहीं भी लिख सकते हैं जहाँ भी लग रहा है यार कोई ग्रीड कर रहा है उसकी वजह से किसी, किसी एक सेक्शन ऑफ सोसाइटी को या फिर किसी एक एस्पेक्ट पे नेगेटिव इफेक्ट पड़ रहा है, तो ये ग्रीड और नीड का प्रिंसिपल है, ये भी बहुत जगह आ सकता है। डिसेंट्रलाइजेशन, तो डिसेंट्रलाइजेशन पे तो Gandhiji का बहुत ज़्यादा फोकस था। Village, cotton industry, industry development, khadi industry, ये सारी चीज़ें बनाने के लिए Gandhiji बहुत फोकस कर रहे थे। स्वदेशी का कंसेप्ट भी था, Gandhiji ने भी प्रोपोगेट किया था बहुत ज़्यादा, खादी पहनो खादी पहनो, ठीक है। और डिसेंट्रलाइजेशन में भी आ सकता, ये भी आएगा कि जो सेवेंटी थ्री और seventy fourth constitutional amendment act है वो भी Gandhiji के कहने पे, मतलब उन्हीं के पद चिन्हों पे आए थे हमारे। आ, जो Gandhiji बोल रहे थे हर पंचायत को तुम डेवलप करो, फिर उसके बाद वही कॉटेज इंडस्ट्रीज़ लेके आओ, खादी इंडस्ट्री डेवलप करो, कॉटेज मतलब मशीन उतना ज़्यादा मत लेके आओ, गांव के लोगों को एम्प्लॉयमेंट दो, ठीक है। तो ये डिसेंट्रलाइजेशन का कहीं भी आ सकता है। पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में तो बहुत अच्छे से आ जाएगा, decentralise grass root development, grass root level of governance, तो इसमें आ जाएगा, ठीक है। लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज प्रमोशन, तो ये भी उन्होंने कहा था यार। लेबर वेलफेयर के लिए क्या कहा था, Capital should be labour servant and not master, ठीक है। क्लीन, ओके, तो यहाँ पे भी उन्होंने कहा था यार कि शॉर्ट आवर्स काम कम होना चाहिए उनके पास, काम आना चाहिए, ऐसा होना चाहिए कि डिग्निफाइड होना चाहिए। यहाँ हमने ऊपर ये भी देखे था ना स्वराज का कंसेप्ट, तो यहाँ पे भी आ सकता है लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री में कि लेबर जो होता है उनको ऐसा मतलब एक टूल नहीं देखना चाहिए जो हमारा काम निकलवा रहा है, उसको भी एक इंडिविजुअल एंटिटी की तरह देखना चाहिए जो कि खुद में सेल्फ सफिशेंट है, उसका भी एक इंडिविजुअल वर्थ है और उस इंडिविजुअलिटी है, साथ में उसका एक, उसके पास एक स्किल है, तो उसको वहाँ पे भी स्वराज का कंसेप्ट आ जाता है कि वो एक इंडिविजुअल भाई बहुत तुम्हारे काम की चीज़ है। सिमिलरली लेबर वेलफेयर में मोर लीजर मोर वेजेस देने चाहिए उसको, clean house clean body clean mind and soul, तो हम्म, ये कंसेप्ट है। सिंप्लिसिटी, नो मटेरियलिज्म, Gandhiji ने कहा था मटेरियलिज्म मत रहो, सिंपल रहो सारी चीज़ों में। आत्मनिर्भर, तो जो हमारा आत्मनिर्भर का कंसेप्ट है ना आज, जो हम आज अडॉप्ट कर रहे हैं, वो कहीं ना कहीं Gandhiji ने कभी सजेस्ट किया था, वही हम आज प्रोपोगेट कर रहे हैं, आगे ले जा रहे हैं, ठीक है। तो ये भी Gandhiji का कंसेप्ट है। लिमिटेशन ऑफ वांट्स, नीड और ग्रीड का प्रिंसिपल। मशीनरी, मशीनरी के बारे में उन्होंने कहा था यार I am not against machinery, मुझे कुछ प्रॉब्लम नहीं है तुम्हारी मशीन से, पर ऐसी मशीन्स जो बहुत सारे लोगों को रिप्लेस कर दे उसे थोड़ा तो अवॉइड करना चाहिए जहाँ तक हो सके, ठीक है। तो ये चीज़ है। फिर तो यहाँ यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। फिर बाकी अगर Nelson Mandela, Dalai Lama, Martin Luther King, mainly इन लोगों के भी ना, इन लोगों के आइडियाज़ भी सेम ही थे। तो अगर हम डायरेक्ट नाम ना लिखे और फिर नेल्सन मंडेला या फिर दलाई लामा का भी, दलाई लामा का नाम लिख के सेम आइडियाज़ प्रोपोगेट कर ले। हाँ, बेसिकली हम ये नहीं लिखेंगे वहाँ पे कि आ, नई तालीम का कंसेप्ट, क्योंकि नई तालीम बेसिकली Gandhiji ने स्पेसिफिकली दिया था। अगर इन सब लोगों का नाम लिख दें और सेम कुछ आइडियाज़ प्रोपोगेट कर दें हम लोग, तो भी एग्जामिनेशन में मार्क्स मिल जाएंगे, क्योंकि ये लोगों के भी आइडियाज़ सेम ही थे ऑलमोस्ट, ठीक है। लाल बहादुर शास्त्री, नेहरू, ठीक है। तो अगर हर जगह Gandhiji Gandhiji लिखने से तुम्हें लग रहा है यार कि बहुत मोनोटोनस हो रहा है, हर पेपर में Gandhiji कैसे आ जाएंगे, मतलब चार सवाल लिख रहे हैं स्टार्टिंग के चारों में Gandhiji आ गए, तो लोगों को एग्जामिनर को लगेगा यार ये सिर्फ Gandhiji पढ़ के आए क्या, हर जगह Gandhiji आ रहे हैं। तो इसलिए मैंने यहाँ चार पांच नाम भी लिखे थे यार, कभी एक्स्ट्रा Gandhiji हो गए तो हटा के नेल्सन, नेल्सन मंडेला डाल देंगे, दलाई लामा डाल देंगे, ओके। तो ये दो पेज खत्म हुए, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, बस सिलेबस में देखते जाना है कौन कौन से टॉपिक्स में आ जाएंगे, एग्जाम से पहले देख लेना है और फिर उसको इम्प्लीमेंट करते चले जाना है, ठीक है। चलो बाय। हम्म, बंद करना है इसको भी।